Button kurti neck हमेशा ही स्मार्ट लुक देता है। तो एक और नया design आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और बिना स्किप किए वीडियो में एंड तक बने रहें। neck design के लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है, जिसकी लंबाई हमें करीब पंद्रह इंच तक लेनी है। अब साइज़ के हिसाब से हम यहाँ पर पहले neck कट करेंगे। यहाँ पर मैं डोरी वाली पाइपिंग लगाऊंगी, इसलिए गले की चौड़ाई मैंने थ्री पॉइंट वन रखी है। गले की लंबाई हमें साढ़े छः इंच लेनी है और उसके बाद प्लेकेट की लंबाई हमें सात इंच तक लेनी है। आप इसे कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब देखिए, जो प्लेकेट की लंबाई है उसको हमें चौथाई इंच अंदर की तरफ लेना है। यहाँ पर हम प्लेकेट पर भी डोरी वाली पाइपिंग लगाएंगे, इसलिए हमें यहाँ पर चौथाई इंच का गैप देना है। इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान लगा दें। अब गले की चौड़ाई से गले की लंबाई तक हमें इस तरीके से स्वीट हार्ट neck का शेप देना है। अगर आप Beginners हैं तो पहले इस तरीके से डॉट लगाकर neck का शेप दें। अब इस पूरी नेक लाइन को हम बाहर की तरफ से एक इंच चौड़ा रखकर और इस पेस्टिंग पेपर की कटिंग करेंगे। उससे पहले यहाँ पर जो हमें पैटर्न तैयार करना है उसके लिए मैंने ये सीधी पेस्टिंग पेपर की पट्टी ली है, जिसकी चौड़ाई चार इंच है और लंबाई हमें कुछ इस तरीके से लेनी है। देखिए, गले से मैंने थोड़ा ऊपर की तरफ लिया है और जो प्लेकेट की लंबाई है उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा, यहाँ तक प्लेकेट की लंबाई है तो उसमें एक इंच ऐड करके और इस तरीके से निशान लगाए, यहाँ तक हमें इसकी लंबाई लेनी है। अब हम इस neck लाइन को भी कट कर लेंगे। उसके बाद जो सीधी पट्टी हमने पेस्टिंग पेपर की ली है उसको हमें बॉटम वाले कपड़े पर चिपकाना है और इस neck लाइन को आप किसी भी कपड़े के ऊपर चिपका सकते हैं। देखिए, neck लाइन का जो बाहर की तरफ से हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा है उसको फोल्ड कर लें। अब देखिए, हमें फ्रंट पैनल लेना है और इस तरीके से पहले निशान लगाना है। जहाँ से हमने वो सीधी वाली पट्टी का लंबाई लिया था वहाँ पर हमें एक निशान लगाना है। वहाँ पर हमें पहले बीच में उस पट्टी को अटैच करना है। देखिए, बीच में मैंने इस तरीके से निशान लगा दिया है। अब इस पट्टी को अच्छे से सेट कर लें और बीच में पहले एक बड़ी सिलाई लगाकर इसे यहाँ पर फिक्स करें। अब इस पैच को कवर करने के लिए मैंने suit बॉर्डर लिया है, उसको दोनों तरफ से फोल्ड करके इसे आयरन कर लिया है। अगर आपके पास suit बॉर्डर नहीं है तो आप यहाँ पर लेस भी लगा सकते हैं। अब आधा इंच इस तरीके से पैच का कपड़ा सिलाई में दबाएं और उसके ऊपर ये बॉर्डर लगाकर इसे कवर कर लें। बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगानी है और इस तरीके से फोल्ड करके और अच्छे से कोना बनाएं। कोने में हमें बहुत ज़्यादा कपड़ा अंदर की तरफ नहीं लेना है।
अब सिलाई को कंटिन्यू रखकर सामने वाली साइड भी हम इस तरीके से कोना बनाएंगे और इस पूरे पैच को इस बॉर्डर से कवर कर लेंगे। बाहर की तरफ से भी इसे सिलाई लगा दें। यहाँ कोनों पर हमें डबल सिलाई करनी है। पूरे में बॉर्डर लगाकर और इस तरीके से इस पैच को यहाँ पर तैयार करें। यहाँ जो एक्स्ट्रा बॉर्डर है उसे कट कर लें। ये नेक लाइन का सेंटर है और ये शोल्डर का सेंटर है। दोनों सेंटर आपस में मिलाएं और इस तरीके से अच्छे से सेट कर लें। देखिए जो प्लैकेट वाला हिस्सा है वो भी बिल्कुल बीच में अच्छे से सेट होना चाहिए। अब हम इस पूरी नेक लाइन को अंदर की तरफ से सिलाई लगाएंगे। पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल पास में सिलाई लगाएं और सिलाई लगाने के बाद जो अंदर की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे पूरा कट कर लें। प्लैकेट पर भी हम कट लगा देंगे, बिल्कुल एंड तक कट लगाएं। यहाँ गोलाई वाले हिस्से पर भी हमें छोटे कट लगाने हैं और उसके बाद पेस्टिंग पेपर को पीछे की तरफ घुमा देना है। neck design हमारा आधा कंप्लीट हो चुका है। अब इस प्लैकेट को बंद करने के लिए हम एक सीधी पट्टी लेंगे। उसको ऊपर की तरफ से भी फोल्ड करना है और चौड़ाई में भी फोल्ड करके एक बार आयरन कर लें। इसकी लंबाई हमें प्लैकेट के हिसाब से लेनी है। अब इस पूरे नेक लाइन को हम यहाँ पर डोरी वाली पाइपिंग लगाएंगे। डोरी वाली पाइपिंग मैंने प्लेन कपड़े में से तैयार की है। डोरी वाली पाइपिंग लगाने के लिए मशीन में हाफ प्रेशर फुट लगाएं। अब देखिए इस पूरे स्वीट हार्ट शेप पर और प्लैकेट पर हम ये डोरी वाली पाइपिंग लगाएंगे। इसे अच्छे से घुमाते जाएं और सेम शेप में ये पाइपिंग लगा दें। अब देखिए प्लैकेट को बंद करने के लिए इस पाइपिंग के साथ ही हम ये सीधी पट्टी भी लगाते जाएंगे। जहाँ तक neck की लंबाई है उसके बाद हमें प्लैकेट पर ये सीधी पट्टी लगानी है। एक साइड डोरी वाली पाइपिंग लगाने के बाद सामने वाली साइड भी हमें सेम इसी तरीके से पाइपिंग लगा देनी है। अगर आपको यहाँ पर ओपन प्लैकेट चाहिए तो जो सीधी पट्टी हमने यहाँ इस पाइपिंग के साथ लगाई है वो एक साइड ही स्टिच करनी होगी। और यहाँ पर मैंने दोनों साइड स्टिच करके इस प्लैकेट को बंद कर लिया है। गोलाई वाले हिस्से पर पाइपिंग पर छोटे कट लगाएं और उसके बाद पाइपिंग लगाएं तो वहाँ पर शेप अच्छे से आएगा। कुर्ती का फ्रंट neck design हमने तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ प्लैकेट के ऊपर बटन्स लगा देंगे। आपको मेरा ये neck design कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। Thank you for watching this video.